पिरे विध्यारतियों नमस्ते आज के इसी कंटेंड में हम चर्चा करेंगे प्रसित कवी नागार्जुन द्वारा रचित उनकी एक लगू कवीता बहुत दिनों के बाद बहुत दिनों के बाद कवीता में कवी ने गाओं के ग्रामिन परिवेश के प्राकर्टिक सोंदरे के साथ साथ मानव स्रम की सपलता पर अपनी प्रसंता विक्त की है कवी इस कवीता के माद्यम से ग्रामिन परिवेश के प्राकर्टिक सोंदरे का जो साथ विक वर्णन करता है उसे देख करके उसके बारे में चिंतन करके पाठक या स्रोता के मन में प्रकर्टिक के प्रति आत्मियता उत्मन होती है कभी वर्णन करता हुआ कहता है कि बहुत दिनों के बाद अबकी मैंने जीवर देखी पकी सुनहली पसलों की मुस्कान बहुत दिनों के बाद बहुत दिनों के बाद अबकी मैं जीवर सुन पाया दान कोटती किशोरियों की कोकिल कंटी तान बहुत दिनों के बाद बहुत दिनों के बाद अब की मैंने जीवर सुंगे मोल सरी के ढेर ढेर से ताजे टटके फूर इस अवत्रण में कवी ने कहा है कि बहुत दिनों के बाद गाउं में जाने पर मैंने किसानों के स्रम का सुन्दर पर्तिफल देखा और खेतों में पकी हुई सुनली आबा वाली पस्लों की सोभा भी जी भर करके देखी बहुत दिनों के बाद अबकी मैंने जी भर करके देखी है पकी सुनली पस्लों की मुस्कान मैंने किसानों की मेंनत से उत्पन की गई पकी हुई सोन मही पस्लों की मुस्कान को अर्तात सोन मही पकी हुई पस्लों को लहराते हुए जी भर करके बहुत दिनों के बाद देखा है उन पकी हुई पसलों का प्राकर्टिक सोंदरे मुझे बहुती आकर्शक एव मनोरम प्रतित हो रहा है बहुत दिनों के बाद उस सोंदरे को देख करके आज मुझे प्रसंता हो रही है कभी आगे कहता है कि बहुत दिनों के बाद अब की मैं जीवर सुन पाया दान कूटती किशोरियों की कोकिल कंटी तान बहुत दिनों के बाद कभी आगे कहता हैं कि इस बार मैंने बहुत दिनों के बाद ओकली में दान कूटती किशोरियों की द्वारा गाये जाने वाले जो मदूर गीत थे जो अपने कोईल जैसे मदूर कंट से गा रही थी उसे मैंने जी भर करके सुना है मुझे बहुत दिनों के बाद ये सोभागे प्रातु हुआ है कि आज मुझे गाउं में बहुत दिनों के बाद कापी समय के बाद दान कूरती हुई किसोरियों की कंट से कोकिल के समान मधूर जीतों की आवाज जीवर करके सुनाई दी जिसे मैंने जीवर करके सुना बहुत दिनों के बाद अब की मैंने जीवर सुनगे मोल सिरी के धेर धेर से ताजे टटके फूल बहुत दिनों के बाद कभी कहता है कि किसानों को उनके स्रम का जब पूरा फल मिल जाता है इस कुछी में ग्रामिन कर्शक बालाएं दान कूर्टी हुई मदू शोर में लोक गीत गाने लगती है उन्हें देख कर कि कभी को आनन्द की अनुगूती होने लगती है कभी कहता है कि इस बार जब कापी समय बीट गया तो उसके बाद मुझे मोल सरी के धेर सारे ताजे सुगंदित फूल सूंगने को मिले और उनकी सुगंद से मेरा मन हरसित हुआ ताद पर ही यह कि कभी कहता है कि कापी समय के बाद बहुत दिनों के बाद मुझे गाओं के परिवेश में परकर्ति के सोंदरे का दर्सन हुआ मैंने कापी दिनों के बाद गाउं के आसपास जो मोल सिरी के धेर सारे ताजे सुगंदित फूल थे उनको मुझे सूंगने का सोभग्य मिला अर्थात कभी कहता है कि कापी समय हो जाने के बाद जब किसानों की मेहनत सपल हो जाती है तो चारो तरफ पकी हुई पसले लहराती हुई दिकाए देती हैं चारो तरफ दान कूरती हुई किसोरियों की मधूर कंड से मधूर लोक गित सुनाई देते हैं और चारों तरफ गाउं में मोलसरी के धेर धेर सारे फूल महकने लग जाते हैं अपनी सुगंद विखेरने लग जाते हैं और इस परकार से कभी केता है कि ऐसा वातावरं ऐसा ग्रामिन परिवेश का दर्से मुझे सहरी सेतर में कहीं दिकाई नहीं देता जब कि मैं बहुत दिनों के बाद जब गाउं के परिवेश में गया ग्रामिन सेतर में गया तो मुझे ये सारे द्रसे अपनी और आकर्शित करने लगे जिने मैंने जी भर करके देखा जी भर करके अनुभूत किया कवी ने प्रकर्ति के साथ किसानों के सपल स्रम का सुन्दर वर्णन किया है सुनली पकीपसलों की मुस्कान से स्रम की शुगद अनुभूती का भाव भी यहाँ पर वेक्तु हुआ है सब्दावली बहुती श्रल है छंद की तुकांतता उचित है कहने का तात परे यह है कि कवी यहाँ पर ग्रामिन परिवेश के सोंदरे का जो वर्णन करता है वो निश्यत रूप से प्रकर्ति के प्रति उसका अपनापन उसकी आत्मेता प्रकर्ति के प्रति उसकी उधारता और एक कवी की नजर की किस परकार से प्रकरती का सुक्ष माउलोकन किया जा सकता है वो सब इस पद्धे में देखने को मिलता है जे हिन जे भारत